राजा सागर ने अपनी दो घमंडी पत्नियों के साथ भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए कैलाश पर तपस्या की। एक को प्रभु ने आशीर्वाद दिया कि वो साठ हजार पुत्रों को जन्म देगी, लेकिन वे सभी एक ही बार में मर जाएंगे। दूसरी एक ही शक्तिशाली पुत्र जन्म देगी। राजा ने अपने दूसरे पुत्र असमंजस को तुबी रूप में देखकर त्यागने का निश्चय किया। हालांकि आकाशवाणी ने रोक दिया, क्योंकि उससे अन्य साठ हजार पुत्र भी नष्ट हो जाते। साठ हजार पुत्रों ने अनेक मनुष्यों को हानि पहुंचाई। असमंजस कमजोर लड़कों को धमकाकर नदी में फेंक देता था। राजा ने उसे त्याग दिया। जब सागर ने अश्वमेध यज्ञ किया तो उनका घोड़ा नहीं मिला। साठ हजार पुत्रों ने ऋषि कपिल के आश्रम के पास घोड़े को पाकर ऋषि को अपमानित किया। ऋषि ने उन सभी को जलाकर राख कर दिया।